At the time of my voice recording three lakh seventy seven thousand लोग कोरोना वायरस से पीड़ित हो चुके हैं। इटली जिसकी जनसंख्या चाइना से बहुत बहुत कम है, नंबर ऑफ़ डेथ्स में चाइना को भी सरपास कर चुका है। बड़े बड़े देश लॉकडाउन में हैं, हॉस्पिटल्स और सभी रिस्पेक्टेड अथॉरिटीज़ हाई अलर्ट पर हैं। तो यह कहना गलत नहीं होगा कि अभी की करंट सिचुएशन बहुत ही गंभीर बनी हुई है। फ्रेंड्स, आप अभी तक हज़ारों वीडियोस, मैसेजेस, न्यूज़ इस टॉपिक पर देख चुके होंगे, तो मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आपको वो बातें ना बताऊँ जो आप पहले से जानते हों। कोरोना वायरस का संक्रमण दुनिया भर में तेज़ी से फैल रहा है और पूरी दुनिया में इसे लेकर पैनिक की सिचुएशन देखने को मिल रही है। हर दिन हज़ारों नए मामले सामने आ रहे हैं, जबकि सैकड़ों लोगों की मौत हो रही है। दुनिया भर के कई शहरों और पूरे देशों में लॉकडाउन की घोषणा कर दी गई है। 24 मार्च तक कोरोना वायरस के संक्रमण से 16,700 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि three lakh eighty seven thousand से ज़्यादा संक्रमण देखने को मिले हैं। फ्रेंड्स, मैंने इस वीडियो को चार भागों में डिवाइड किया है, सो आप अंत तक इन चारों भागों को ज़रूर देखें, because it will be useful for all of you. What is this virus? मरीजों के लिए किए गए इस वायरस के सैंपल की जांच जब लैब में की गई तब चीन के अधिकारियों और डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि यह एक कोरोना वायरस है। कोरोना वायरस कई किस्म के होते हैं, लेकिन इनमें से छः को ही लोगों को संक्रमित करने के लिए जाना जाता था, मगर नए वायरस का पता लगने के बाद यह संख्या बढ़कर सात हो गई। नए वायरस के जेनेटिक कोड के विश्लेषण से यह पता चलता है कि यह मानवों को संक्रमित करने की क्षमता रखने वाले अन्य कोरोना वायरस की तुलना में सार्स के अधिक समानता रखता है। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि सार्स कोरोना वायरस को काफ़ी खतरनाक माना जाता है। सार्स के कारण चीन में साल 2002 में 8098 लोग संक्रमित हुए थे, वो उनमें से 774 लोगों की मौत हो गई थी। इफ़ेक्ट्स इफ़ेक्ट्स में हम जानेंगे कि इस वायरस का पूरी दुनिया पर क्या प्रभाव पड़ा है। इटली जिसके फर्स्ट वीक में केवल कोरोना के तीन केस थे, वहीं अब कुल case one lakh one thousand seven hundred and thirty nine हो गए हैं और कुल eleven thousand five hundred ninety one लोगों की मौत हो चुकी है। ईरान जिसके फर्स्ट वीक में केवल दो केस थे, वहीं अब sixty six thousand eight hundred and eighty five case हो चुके हैं तथा कुल two thousand seven hundred and fifty seven लोगों की मौत हो चुकी है। बात करें अगर भारत देश की तो कुल 1251 केसों की पुष्टि की गई है और कुल 32 मौतें हो चुकी है। और खुशी की बात तो यह है कि फ्रेंड्स 102 व्यक्ति इलाज के बाद ठीक भी हुए हैं। आइडेंटिफिकेशन एंड प्रिवेंशन। यदि आपको सिर दर्द, खांसी, गले में खराश, बुखार, छींक आना या थकान महसूस करना आदि आपके साथ होता है तो यह कोरोना वायरस के लक्षण हो सकते हैं, लेकिन इससे पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। चाइना में 80,000 से ज़्यादा केस सामने आए, जबकि 70,000 से ज़्यादा रिकवर भी हुए हैं, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि हम इसे लाइटली ले लें। आप सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखें। हम नोटिस करते हैं कि जब हम लोगों से इंटरेक्ट होते हैं तो यह वायरस तेज़ी से स्प्रेड होने लगता है। अपने हाथों को धोएं। हर गैदरिंग, आउटगोइंग और ऐसी एक्टिविटीज़ जिसमें बाहर की कंडीशंस प्रेजेंट थी, ऐसी हर कंडीशन से गुजरने के बाद अपने हाथों को ज़रूर धोएं।
कोरोना वायरस के बैक्टीरिया की बाहर की जो लेयर होती है वो फैट से बनी हुई होती है। जैसे कि तेल पानी से नहीं मिलता है, वैसे ही यह वायरस केवल पानी से नहीं निकलता। साबुन इसकी बाहरी लेयर को मिटा देता है, लेकिन इस प्रोसेस में भी 20 सेकंड लगते हैं, यानी अपने हाथों को एटलीस्ट 20 सेकंड तक अवश्य धोएं। और फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक मास्क नहीं खरीदा है तो ज़रूर खरीद लें। यह वायरस हवा में तीन घंटे तक रहने की भी क्षमता रखता है। Do notes and coins infect this virus? वैज्ञानिक समझ यह कहती है कि कोरोना वायरस ड्रॉपलेट यानी सूक्ष्म बूंदों के रूप में ही मनुष्य की नाक या मुंह के जरिए शरीर में जा सकता है। यानी कोई संक्रमित बिल, नोट या सिक्का हाथ में लेने के बाद अगर हाथों को न धोएं तो यह खतरनाक साबित हो सकता है। 2003 में फैली सार्स महामारी में जब एक शोध में पता चला कि सार्स कोरोना वायरस कागज़ को बहत्तर घंटे तक व कपड़े को छियानवे घंटे तक संक्रमित रख सकता है। डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि यदि आप संक्रमित करेंसी के संपर्क में आते भी हैं तो उसे लेने या देने के बाद आप अपने हाथ धोकर आप इस समस्या को टाल सकते हैं। गाइस, यदि आपको कोरोना वायरस से जुड़ी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और आगे से आगे शेयर कीजिएगा ताकि लोग कोरोना वायरस के प्रति जागरूक हों। Thank you for watching this video.